khesari lalalyadav के राइटर Akhilesh Kashyap कह रहे हैं कि pawan singh khesari lal yadav को नीचा दिखाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। वो कह रहे हैं कि जिस पवन सिंह को देखकर हम लोग सीखे हैं, जिनको सुनने के लिए हमने इंतजार किया है, जो इस इंडस्ट्री के बहुत बड़े फेस हैं, आज वही पवन सिंह इतना नीचे गिर गए हैं कि वो मंच से चढ़कर अश्लील गाना गाने वाले गायकों को प्रमोट कर रहे हैं। Akhilesh Kashyap ने कहा कि पवन सिंह के गानों का दर्शकों को इंतजार रहता है। पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री में पवन सिंह एक बड़ा नाम है, उनका अपना एक ओहदा है, वो इस इंडस्ट्री के धरोहर हैं। जाने कितने लोग उनको अपना आदर्श मानते हैं, अपना गुरु मानते हैं, और वही पवन सिंह इतने अंधे हो चुके हैं कि उनको अच्छे बुरे का फर्क नहीं पता चल रहा है। वो मंच पर चढ़कर हजारों सैकड़ों लोगों की भीड़ में चंदन चंचल जैसे गायकों को प्रमोट करते हैं। राइटर Akhilesh Kashyap कह रहे हैं कि पवन सिंह इस इंडस्ट्री में ज्यादा दिन के मेहमान नहीं हैं, वो इस इंडस्ट्री में आने वाले एक से दो साल तक ही गा पाएंगे, उसके बाद उनको चुनाव लड़ना है। तो ऐसे में उनको कम से कम ये सोचना चाहिए कि जाते जाते इंडस्ट्री का नाम बड़ा करके जाएं, लेकिन वो तो इंडस्ट्री को बदनाम करने में लगे हैं, अश्लील कलाकार को प्रमोट करने में लगे हैं और khesari lal yadav को नीचा दिखाने के लिए कुछ भी कर रहे हैं। Akhilesh Kashyap ने ये सारी बातें अपने एक निजी इंटरव्यू के दौरान कहा, जब उनसे पूछा गया कि भोजपुरी पॉवर स्टार पवन सिंह का एक वीडियो सामने आया है जिसमें वो चंदन चंचल को प्रमोट कर रहे हैं, इस पर आपका क्या कहना है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं कि khesari lal yadav के राइटर Akhilesh Kashyap ने पवन सिंह और खेसारी के विवाद पर क्या कुछ कहा है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Janta Junction. पहले आप समझिए कि पूरा मामला क्या है और khesari lal yadav के करीबी राइटर, उनके टीम मेंबर Akhilesh Kashyap भला ये सब क्यों बोल रहे थे। दरअसल हुआ ये था कि बीते 22 तारीख की रात को पवन सिंह का छपरा में स्टेज शो होता है और इस स्टेज शो में चंदन चंचल भी मौजूद होते हैं। जब पवन सिंह मंच पर होते हैं और वहां स्टेज पर चंदन चंचल को देखते हैं तो पवन सिंह चंदन चंचल को अपने पास बुलाते हैं, उनको ढोड़ी स्टार बोलते हैं। उसके बाद पवन सिंह चंदन को गाना गाने के लिए कहते हैं और उसके बाद चंदन चंचल पवन सिंह का शुक्रिया अदा करते हैं और चंदन मंच से अपने उसी गाने को गाते हैं जिसके कारण वो खूब ट्रोल किए गए थे, जिस गाने के लिए चंदन चंचल को खूब बुरा भला कहा गया था, जिस जिस गाने की खूब आलोचना की गई थी, उनके जिस गाने के लिए भोजपुरी के यूट्यूबर्स ने उनको खूब ट्रोल किया था, उनके गाने के राइटर ने जहर तक खा लिया था, लेकिन पवन सिंह का सपोर्ट पाकर चंदन चंचल वो सारा गाना गाते हैं जिन जिन गानों पर जमकर विवाद हुआ था। और चंदन चंचल जब ये गाना गा रहे थे तब पीछे मंच पर पवन सिंह, उनके टीम के लोग, भोजपुरी सिंगर अनुपमा यादव भी खड़ी थी और चंदन का ये गाना सुनकर पवन सिंह को खूब मजा आ रहा था और वो मजाक मजाक में चंदन चंचल को ढोड़ी स्टार भी बता देते हैं। बस यहीं से भोजपुरी इंडस्ट्री में एक नया विवाद शुरू हो जाता है।
एक तरफ पवन सिंह के लोग जहां पवन सिंह की तारीफ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि पवन सिंह के अंदर जरा भी घमंड नहीं है, वो अपने से छोटे कलाकार की बहुत इज्जत करते हैं, वो मंच पर छोटे कलाकार को भी गाना गाने का मौका देते हैं, जबकि और कलाकार ऐसा बिल्कुल नहीं करते हैं। वहीं khesari lal yadav और उनके टीम के लोगों को ये बात जरा भी रास नहीं आती है। और अगले ही दिन Akhilesh Kashyap अपने सोशल मीडिया पर लाइव आते हैं, पवन सिंह को बुरा भला कहते हैं। यानी पवन सिंह के स्टेज शो के बाद एक बार फिर से पवन खेसारी का नया विवाद शुरू हो चु-, हो चुका है और इस बार पवन खेसारी दोनों तरफ से बयानबाजी कर रहे हैं। और इसी मामले पर इंटरव्यू के दौरान khesari lalyadav के राइटर Akhilesh Kashyap ने कहा है कि पहले मैं पवन सिंह की बहुत इज्जत करता था, उनकी बहुत सम्मान करता था, उनको अपने बड़े भाई की तरह मानता था। पवन सिंह का चाहे खेसारी भैया से जो भी विवाद होता था मैं कभी कुछ नहीं बोलता था, लेकिन पिछले वाले स्टेज शो के बाद मेरे मन से पवन सिंह के लिए जो भी इज्जत था वो अब खत्म हो चुका है। और ना सिर्फ मेरे मन से बल्कि वो जाने ऐसे कितने दर्शकों के दिल से उतर चुके हैं जो लोग उनकी इज्जत करते थे। Akhilesh Kashyap कहते हैं कि मुझे नहीं पता था कि वो khesari lalyadav को नीचा दिखाने के लिए इस हद तक गिर सकते हैं। मेरी नज़र में वो बहुत बड़े सिंगर है, उनका अपना एक स्टारडम है, वो भोजपुरी इंडस्ट्री के बहुत बड़े धरोहर के रूप में जाने जाते हैं, लेकिन उनकी मति भ्रष्ट हो चुकी है, वो अंधे हो चुके हैं, उनको कुछ समझ नहीं आ रहा है और वो मंच पर चढ़कर चंदन चंचल जैसे अश्लील गायकों को प्रमोट कर रहे हैं, ये जानते हुए भी कि वो इस इंडस्ट्री में एक दो साल के मेहमान हैं। इतना ही नहीं, Akhilesh Kashyap कहते हैं कि इसमें पवन सिंह की कोई गलती नहीं है, उनके गाइड करने वालों की गलती है, वो लोग जानबूझकर पवन सिंह को गलत गाइड कर रहे हैं। और Akhilesh Kashyap कहीं ना कहीं ये सारी बातें भोजपुरी पॉवर स्टार पवन सिंह और पवन सिंह के टीम के लोगों के लिए कह रहे थे। यानी एक बार फिर से भोजपुरी इंडस्ट्री में नया विवाद शुरू हो चुका है, दोनों तरफ से बयानबाजी चल रही है। बाकी देखते हैं कि आगे क्या होता है। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।